पिछले 10 सालों में यदि 19 अगस्त 2024 से पहले पिछले 10 साल की हम बात करते हैं तो 19 mid cap mutual fund scheme में से केवल और केवल चार म्यूचुअल फंड स्कीम्स ऐसी हैं मिड कैप कैटेगरी की, जिन्होंने कि निफ्टी मिड कैप 150 टीआरआई इंडेक्स के रिटर्न्स को बीट किया है। इसी के साथ साथ केवल 19 में से 9 स्कीम ऐसी हैं जिन्होंने कि अपने कैटेगरी के एवरेज रिटर्न को पिछले 10 साल में जो है बीट किया है। तो यही वो चार या पाँच स्कीम या फिर मैक्सिमम नौ स्कीम है जिनमें कि आपको निवेश करना चाहिए या फिर आपने पहले किया है तो आगे उसको कंटिन्यू करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर आप स्लाइटली गलत भी हो सकते हो। बहुत सारी स्कीम्स आपको बिल्कुल बॉर्डर पर मिलेंगी, किनारे पर मिलेंगी और हो सकता है, लेकिन majority of the condition situation यही बोलती हैं, जो पाँच या दस साल में रिटर्न मिले हैं, वो स्कीम का जो बिहेवियर है आगे भी शायद ऐसा ही रहेगा। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी पाँच मिड कैप कैटेगरी की टॉप स्कीम्स पिछले एक साल में, तीन साल में, पाँच साल में और दस साल में, जिससे कि आपको आइडिया लगेगा यदि आप इनमें निवेशित हो वेरी गुड, या फिर अभी निवेश करना चाहते हो तब आप इनमें से किसी भी स्कीम का सिलेक्शन एज पर योर मतलब अंडरस्टैंडिंग कर सकते हो। क्योंकि कुछ लोगों को जो है ना स्कीम का सिलेक्शन करते समय कुछ क्राइटेरियाज ये भी देखने होते हैं, फंड का साइज कितना है, रिटर्न तीन साल के, पांच साल के, दस साल के कितने हैं, एक्सपेंस रेशियो कितना है। तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि एयूएम साइज कितना है, एक साल, तीन साल, पांच साल, दस साल के रिटर्न कितने हैं, कैटेगरी के रिटर्न कितने हैं दस साल में, और निफ्टी 150 टीआरआई इंडेक्स के रिटर्न कितने हैं, यानी कि उस बेंचमार्क के रिटर्न कितने हैं पिछले दस सालों में। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले नंबर वन स्कीम देखेंगे जिसने कि दस साल के हिसाब से ज्यादा रिटर्न दिए हैं। जो कैटेगरी यहां पर रैंकिंग है वो दस साल के रिटर्न के बेस पर यहां पर दी गई है। स्कीम का नाम AUM size in crore, one year return, three year return, five years return, ten years return. Number one पर है Motilal Oswal mid cap fund. तो Motilal Oswal mid cap fund का एयूएम साइज है 14,445 करोड़ का लगभग। अब जब इसको आप चेक करोगे ना, ये 19 अगस्त 2024 तक की बात कर रहा हूं मैं, उस दिन डेटा लिया गया है, उससे पहले एक साल या जो भी टाइम पीरियड मैं बताऊंगा तब के रिटर्न है। क्योंकि जब बहुत सारे जो दर्शक आते हैं वो वीडियो देखते हैं ना, अब वो कहीं और से डेटा उठाएंगे, फिर रिसेंट डेटा चेक करेंगे। आप वीडियो यदि एक दिन बाद भी देखोगे तो रिटर्न में कुछ ना कुछ स्लाइटली चेंज जरूर देखने को मिलेगा। तो ये मोटा-मोटा अंदाजा है, जब कोई भी, मैं नहीं कोई भी वीडियो शेयर करेगा, डेटा शेयर करेगा, तो आपके रिटर्न देखने में जब आप वीडियो चेक करोगे और वो जो उसमें डेटा मेंशन होगा, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस फर्क आपको जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये एक बिहेवियर है। एक साल में Motilal Oswal mid cap fund ने रिटर्न दिए हैं 68.95%, ऑलमोस्ट उनहत्तर परसेंट के रिटर्न। तीन साल में सैंतीस दशमलव अट्ठाईस परसेंट के रिटर्न, पांच साल में तैंतीस दशमलव सैंतीस परसेंट के रिटर्न, दस साल में इक्कीस दशमलव तिरपन परसेंट के रिटर्न। बहुत सारी स्कीम स्मॉल कैप कैटेगरी में भी ऐसी हैं जिन्होंने 20 परसेंट के रिटर्न लॉन्ग टर्म में भी नहीं दिए होंगे शायद, लेकिन बहुत कम मिलेंगी। नीचे की दो तीन स्कीम मिलेंगी मुश्किल से ढूंढने पर, नहीं तो मिड कैप कैटेगरी में देखिए कितने कमाल के फंड हैं। चाहे एक साल ले लो, तीन साल ले लो, पांच साल या दस साल देख लो, गजब के रिटर्न दिए हैं। ये तो साढ़े इक्कीस परसेंट के रिटर्न है दस साल में। मैं बोल रहा हूं यदि दस साल में कोई स्कीम हमें सत्रह या अट्ठारह परसेंट के रिटर्न बनाकर दे रही है ना, उससे बढ़िया रिटर्न कुछ है ही नहीं आज की डेट में। बहुत शानदार रिटर्न है वो, ठीक है। ये तो हमारे लिए फिर बोनस हो गया कि साढ़े इक्कीस परसेंट के रिटर्न मिले हैं। अगली स्कीम देखते हैं नंबर दो पर, एडलवीज मिड कैप फंड, लगभग सात हजार करोड़ के आसपास का एयूएम साइज है। एक साल में अट्ठावन दशमलव बयासी परसेंट के रिटर्न, गजब के रिटर्न है। उसके अड़सठ उनहत्तर परसेंट थे लगभग पहली वाली स्कीम के मोतीलाल ओसवाल के। तीन साल में छब्बीस पचासी, ये भी अच्छे रिटर्न है। पांच साल में इकतीस इकतीस गजब के रिटर्न है। दस साल में बीस दशमलव तिरासी, ऑलमोस्ट इक्कीस परसेंट के रिटर्न, बहुत शानदार अल्टीमेट रिटर्न है। इसलिए मैं आपको बोलता हूं कि अपने पोर्टफोलियो में एक मिड कैप कैटेगरी का फंड भी रखिए अच्छा खासा। स्मॉल कैप और मिड कैप तो आपके पोर्टफोलियो में होने ही होने चाहिए। लार्ज कैप को मैं नहीं बोलता हूं आपसे, यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए Investment करने जा रहे हो। और इक्विटी म्यूचुअल फंड में जो पैसा बनता है ना, वो लॉन्ग टर्म में ही बनता है। ऐसा नहीं है कि शॉर्ट टर्म में पांच छह साल आठ साल में पैसा बनेगा, नहीं, कम से कम दस साल और बारह पंद्रह साल अगर आप रखोगे तब आपको कुछ मतलब इन्वेस्टिंग का, कंपाउंडिंग का बेनिफिट होते हुए देखने को मिलेगा। तीसरे नंबर पर कोटक इमर्जिंग इक्विटी फंड, जिसका कि एयूएम साइज पचास हजार करोड़ से भी ऊपर हो चुका है। सैंतालीस दशमलव छप्पन परसेंट के रिटर्न एक साल में, चौबीस इक्यावन के दो तीन साल में, उनतीस सत्ताईस के पांच साल में और दस साल में बीस दशमलव छिहत्तर परसेंट के रिटर्न। अब इनके बीच का आप गैप देखिए, पहली वाली साढ़े इक्कीस, दूसरी बीस तिरासी ऑलमोस्ट इक्कीस, तीसरी बीस छिहत्तर, बहुत सिमिलर काइंड के रिटर्न है दस साल में। तो ये क्वालिटी ऑफ फंड देखिए आप, मतलब कितने कांस्टेंट रिटर्न बनाकर दिए हैं और लगभग सिमिलर काइंड के रिटर्न बनाकर दिए हैं। तो यहां से कॉन्फिडेंस और बढ़ जाता है कि मिड कैप कैटेगरी के फंड्स में भी निवेश जरूर करना चाहिए। नेक्स्ट स्कीम है quant mid cap fund, which is very highlighted scheme, highlighted AMC. नौ हजार करोड़ के आसपास एयूएम साइज है और छप्पन दशमलव नवासी परसेंट एक साल में, तीन साल में इकतीस चौहत्तर गजब के रिटर्न है, पांच साल में सैंतीस सोलह, अभी तक पांच साल में सबसे ज्यादा रिटर्न है, दस साल में बीस दशमलव साठ अच्छे रिटर्न है, बहुत शानदार रिटर्न है। देखिए इक्कीस तिरपन, बीस तिरासी, बीस छिहत्तर, बीस साठ, क्या कॉन्फिडेंस मतलब कांस्टेंट रिटर्न है। आधे आधे परसेंट से भी कम का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। ये रिटर्न है दस साल के पीरियड के। लिस्ट की पांचवी और अंतिम स्कीम है H D F C mid cap opportunities fund, जिसका कि साइज है सबसे ज्यादा पिछहत्तर हजार करोड़ को भी लगभग क्रॉस कर चुका है। सैंतालीस सतासी के एक साल में रिटर्न दिए, उनतीस पैंतीस के तीन साल में रिटर्न दिए, तीस दशमलव तेरह परसेंट के पांच साल में रिटर्न दिए हैं। एक बात और ऑब्जर्व कीजिए आप, चाहे वो तीन साल का पीरियड हो, पांच साल का पीरियड हो, हाँ दस साल में तो है ही बिल्कुल कांस्टेंट, लगभग आधे से पौन परसेंट का डिफरेंस देखने को मिलेगा आपको। लेकिन पांच साल और तीन साल के जो ये रिटर्न है ना, इसमें भी बहुत ज्यादा गैप नहीं है सारी स्कीम में, सिमिलर काइंड के रिटर्न दिए हैं। एक दो स्कीम में ज्यादा गैप है आठ दस परसेंट का, बाकी में लगभग उसी के रेंज में जो है रिटर्न निकाल कर दिए हैं। तो H D F C mid cap opportunities ने पाँच साल में तीस दशमलव तेरह और दस साल में उन्नीस दशमलव इक्यानवे, ऑलमोस्ट बीस परसेंट के रिटर्न निकाल कर दिए हैं। और अब ऐसा भी नहीं है कि 19 अगस्त को देखे थे तो अब भी वैसे ही होंगे, हो सकता है ये 20 परसेंट से ऊपर हो गए हों या फिर कुछ और नीचे हो गए हों स्लाइटली। तो ये वो टॉप फाइव पाँच कमाल के मिड कैप फंड्स हैं जिनमें कि आप निवेश यदि पहले से आपने कर रखा है तो आपको कंटिन्यू करना चाहिए। यदि आप अभी नया मिड कैप फंड ऐड करने की सोच रहे हो तब इनमें से अपने अकॉर्डिंगली, मेरी तरफ से कोई प्रेफरेंसेस नहीं है, कोई भी स्कीम को आप जो है Investment के लिए चुन सकते हो। अब जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, लगभग 19 स्कीम के बीच में से म्यूचुअल फंड में से मिड कैप कैटेगरी के कैटेगरी के एवरेज रिटर्न की यदि बात करें पिछले 10 साल में कितने 18.80। डेट ध्यान रखना जो मैं आपको स्टार्टिंग में बता चुका हूं, ठीक है, बाद में फिर कमेंट करोगे नहीं आपने गलत बताया। 18.80, तो लगभग 19 में से 9 स्कीम ऐसी थी जिन्होंने कि कैटेगरी के रिटर्न को बीट किया है और इन्होंने तो बहुत अच्छे तरीके से किया है, यानी कि जो लास्ट स्कीम है उसने भी 1.10% रिटर्न ज्यादा निकाल कर दिए हैं। इसी के साथ जो निफ्टी मिड कैप 150 टीआरआई है उसने दिए हैं पिछले 10 साल में 20.7% के रिटर्न, गजब के रिटर्न है। केवल इनमें से भी चार स्कीम ही जो है इसके रिटर्न को बीट कर पाई है, जो कि है last scheme quant mid cap 20.6, उसमें भी 0.10% के रिटर्न जो है कम देखने को मिल रहे हैं आपको। तो ये जो है ना निफ्टी मिड कैप के इंडेक्स 150 टीआरआई में आप निवेश कर सकते हो। जो इंडेक्स के फंड है ना वो निफ्टी इंडेक्स, जो बड़े-बड़े इंडेक्स हैं, जो फ्रंट रनिंग इक्विटी है, उनमें निवेश करने का इतना बेनिफिट नहीं है जितना कि आपको मिड कैप और स्मॉल कैप कैटेगरी का कोई इंडेक्स फंड भी मिल जाए, यदि आपको बहुत डर लगता है। क्योंकि यदि आप किसी स्टॉक में निवेश करोगे ना, जब बात निकली है तो बता देता हूं आपको, तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं as compare to mutual fund जो वॉलेटिलिटी या फिर उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। यदि आप किसी स्मॉल कैप फंड में निवेश करते हो, यानी कि स्मॉल कैप स्टॉक में, शेयर में निवेश करते हो, मान लीजिए आपने 10 स्मॉल कैप स्टॉक्स ढूंढ लिए, उनमें आपने Investment कर लिया और मार्केट में बहुत बड़ी गिरावट आ गई, तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं उन 10 में से सारे ही कम से कम 50% जो आपके स्टॉक्स होंगे ना बुरी तरीके से टूट जाएंगे, और कुछ तो इतना बुरी तरीके से टूटेंगे लॉन्ग टर्म में वापस आ ही नहीं पाएंगे। लेकिन आपका म्यूचुअल फंड जो है ना वो गिरेगा तो सही, लेकिन फंड मैनेजर वहां पर हैं, पैसा उनके पास है, आपकी एसआईपी कंटिन्यू जा रही है, वो फिर फंड को कौन से को इस, इस शेयर को बाहर निकालना, कौन से को अंदर लेना, उनके पास अपॉर्चुनिटीज है। लेकिन आपने निवेश ही 5-10 में किया है तो आपका तो पैसा वहां पर डूब जाएगा। फिर आप प्रॉफिट बुकिंग कहां से करोगे? आप यदि लॉस में चले गए तो प्रॉफिट में लाने के लिए आपको दोबारा से मनी उसमें पैसा डालना पड़ेगा। इसीलिए जब हम शेयर्स में निवेश करते हैं तो बहुत सोच समझकर स्मॉल कैप में कम करना चाहिए, पेनी स्टॉक्स में बहुत कम करना चाहिए, मिड कैप में ज्यादा करना चाहिए और कुछ ना कुछ पोर्शन आपको लार्ज कैप में भी रखना चाहिए। तो उम्मीद करता हूं कि ये डेटा आपको समझ में आया होगा, बहुत कुछ आपकी हेल्प होगी कि हाँ मिड कैप ने पिछले इतने टाइम गैप पर कितने कितने रिटर्न निकाल कर दिए हैं। यही कुछ क्राइटेरियाज होते हैं जिससे कि हम लोग समय समय पर एनालाइज कर लेते हैं। कुछ लोगों को तो पता भी नहीं रहता है, मतलब आजकल का जो माइंडसेट है ना वो इक्विटी की तरफ बढ़ तो बहुत रहा है, लेकिन स्पेकुलेशन के टर्म्स में बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, यानी कि गैम्बलिंग, उनको चाहिए बहुत फास्ट मनी, आ रहे हैं लाख दो लाख रुपए लेकर और तुरंत उनको दो गुना, चार गुना, पांच गुना कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता है। ऐसा करने में लगोगे ना, जो पैसा है वो भी खो दोगे, फिर गड़बड़ हो जाएगी। तो सोच समझकर लॉन्ग टर्म के लिए Investment कीजिए। और कुछ समझ में नहीं आता, mutual fund is the best option, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं जानकारी समझ में आ गई होगी, बाकी लोगों के साथ भी शेयर कीजिए। मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।